आज की वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अप्लाइ करना है वही मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कभी कभी क्या है कि हम अपने एक ही एंड्रोइट मुबाइल में मल्टि टास्किंग करना जादा पसंग करते हैं तो यहाँ पे आप अगर यूटूब की वीडियो को प्ले करने के साथ साथ बैगर बैगरांड में कुछ और भी मल्टि टास्किंग करना चाहते तो ऐसे कैसे में आप इसली इस मेथड को अप्लाइ कर सकते हैं लेकिन यहाँ पे मैं एक बात आपको पहले बता देता हूँ कि यह जो यूटूब की वीडियो को आप बैगरांड में इस प्रॉसेस को अप्लाइ करने के लिए आपको यहाँ पे कोई भी आप्लिकेशन की जरुवत नहीं है विदाट अप्लिकेशन आप इस प्रॉसेस को अप्लाइ कर सकते हैं इसके लिए आपको यहाँ पे जरुवत पड़ेगी गूगल क्रोम ब्रॉजर की तो गूगल क्रोम ब्रॉजर में जाना है और आपको सिंपले यूटूब डॉट कॉम पे विजिट करना है यूटूब डॉट कॉम पे विजिट करने के बाद इसको डेक्स्टॉप मोर्ड पे सेट कर देना है उसके बाद आप यहाँ पे उस वीडियो को सर्च कर लिजिए जिसको आप यहाँ पे बैगराउंड में प्ले करवाना चाते है तो फॉर एक्जमपल आई लव तारक मैता यहाँ पे मैं तारक में तक वीडियो को बैगराउंड में प्ले करना चाता है तो यहाँ पे आप वीडियो को प्ले करते करते हैं गूगल कुरूम ब्राउजर में कुछ भी आप यहाँ पे ब्राउजिंग कर सकते हैं यानि कि बैगराउंड में जो वीडियो है वो तो प्ल लेकिन इसके साथ साथ आप Google Chrome ब्राउजर में आप यहाँ पर कोई भी मल्टी टास्किंग भी कर सेथा निकि ब्राउजिंग भी आप कर सेथा तो आपको सिंपली जूम करना है और यहाँ पर इस उप्षिन पे बॉक्स वाले उप्षिन पर क्लिक करें तो जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर जो वीडियो है यहाँ पर बैग्राउंड में प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी है फिर इसके बाद आप अपने गुगल क्रूम ब्राउजर में कुछ भी ब्राउजिंग करते करते इस वीडियो को आप यहाँ से इंजॉय कर सकते लेकिन एक बात यह यहाँ पर थोड़ा से इसका निगेटिव है इस वीडियो को आप सिर्फ गुगल क्रूम ब्राउजर में ही यूज कर सकते हैं आप अपने मोबाल के बैग्राउंड में इस यूटुब की इस फीचर का यूज नहीं कर सकते हैं तो आप सिर्फ गुगल क्रूम ब्राउजर मे यह ब्राउजिंग करते करते इस वीडियो को background में play कर सकते है एकजंपल कर दिए एक और वीडियो को background में play करके निखाओंगा तो लेटसे एक गिंधा फूल करके एक video है इसे background में play कुरूंगा तो let आप Zhou करने के बाद फीड से उस box वाले option पर click करूंगा और यहाँ पर जो video है यहाँ पर background में play होना start हो जाएगा you can see that that's it तो इसी तरीके से आप YouTube की video को background में play कर से तक है Google Chrome browser की help से this will help you in 2020 and in future as well thanks for watching you